हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का the Polytechnic Classes में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज के इस सेशन में हम लोग जो ओपन वीकली टेस्ट होता है, जो ओपन वीकली टेस्ट होता है वो आप लोग को पता है क्या होता है, कैसे होता है सर, और इसी के बारे में आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं। ओपन वीकली टेस्ट मीन्स कोई भी कॉलेज का स्टूडेंट हो, किसी कोचिंग में पढ़ते हो, वो इस टेस्ट में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। हर एक संडे को होता है अलग अलग सब्जेक्ट के। और अगर आपको इससे रिलेटेड जानकारी चाहिए कि कैसे इसमें ज्वाइन हो सकते हैं, क्या कर सकते हैं, तो इस नंबर पे आप संपर्क कर सकते हैं, इस नंबर पे संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो पिछला वीकली टेस्ट हुआ था वो कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स का हुआ था, fourth semester special for electronics engineering, क्योंकि the Polytechnic Classes means electronics engineering और electronics engineering means the Polytechnic Classes. Total objective question थे, ट्वेंटी क्वेश्चन थे, ट्वेंटी मार्क्स के थे। और इसका रिजल्ट पब्लिकेशन जो है आज हो रहा है, आज के दिन। ये कब हुआ था? तो चार नौ दो हज़ार बाईस को हुआ था, चार नौ दो हज़ार बाईस को हुआ था, टेस्ट नंबर सेवन था। चलिए आइए हम लोग देखते हैं, इसके सॉल्यूशन को समझते हैं, जानते हैं कि क्या है, कैसे है। तो चलिए ये देखिए, कुछ टॉपर्स लिस्ट हैं जो कि आप लोग जानते हैं कि the Polytechnic Classes success party मनाती है और इस बार का सक्सेस पार्टी जल्द ही मनने वाला है। तो उस दिन इन सारे टॉपर्स को प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन किया जाएगा और दिया जाएगा। क्यों? क्योंकि ये कॉलेज टॉपर हैं, टिपिशियन है, सेशन है उन्नीस बाईस के हैं, उन्नीस बाईस के सिक्स सेमेस्टर के स्टूडेंट है। अंकुश कुमार जेपी बांका से हैं, छह सौ इक्यावन नंबर लाया है। एक जो नारा हमने दिया था अब की बार साढ़े छह सौ के पार, अंकुश कुमार ने वो कर दिखाया और बहुत मेहनत करने वाले हैं, लगनशील है। ये हमारे ऑनलाइन बैच के स्टूडेंट हैं, ऑनलाइन बैच के स्टूडेंट हैं। जबकि ये पुटुन कुमार 646 नंबर लाए, जीपी नवादा सिक्स सेमेस्टर, ये हमारे ऑफलाइन बैच के स्टूडेंट हैं। इट मीन्स ऑफलाइन हो या ऑनलाइन, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बस आपके अंदर मेहनत करने का जुनून, जज्बा और थोड़ा सा जो आपको बताया जा रहा है उस गाइडलाइन के अनुसार अगर आप मेहनत करोगे तो आप मंजिल जरूर पाओगे। देख रहे हैं ना, ये ऑनलाइन ऑफलाइन ये कोई मैटर नहीं करता कि सर हम ऑनलाइन स्टूडेंट हैं ऑफलाइन। यहाँ पे ऑनलाइन में भी ऑफलाइन का मजा आता है और यही कारण है कि देखिए ऑनलाइन का स्टूडेंट इतना अच्छा कर रहे हैं। चलिए यहाँ पे ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों क्लासेस अवेलेबल है यूट्यूब चैनल पे, जहाँ पे अभी आप देख रहे हैं। यहाँ पे हमेशा अपडेट कोर्स से रिलेटेड, किसी तरह का भी एग्जाम से रिलेटेड या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग से रिलेटेड आपको सारी अपडेट मिलती रहती है। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए सिक्स सेमेस्टर के और भी बहुत सारे टॉपर आए हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच उन्नीस बाईस सेशन के हैं और इसमें अंकुश पुटुन के बारे में तो आपको बताया, शिवानी कुमारी जीपी पूर्णिया से 644, रेशमी पटेल जीपी सतपुरा से हैं 633, पीयूष कुमार जीपी मधेपुरा से 632, आस्था कुमारी जीपी टेकारी की हैं 623, निकी कुमारी जीपी मधुबनी से हैं 620, संजीव कुमार जीपी डेहरी सोन 615, चंदन कुमार जीपी मुंगेर 611, Suman Kumari GP Dehri on Sone third semester के स्टूडेंट है। चूंकि थर्ड सेमेस्टर की हैं यानी कि अभी आप जो बैच हैं वही स्टूडेंट है, 622 नंबर। बहुत बहुत आप सभी को बधाई, आप सभी को सक्सेस पार्टी के दिन जरूर निमंत्रण है और उस दिन आप सभी को पुरस्कृत किया जाएगा। मैं यही आप लोगों से कहना चाहता हूँ, ऑनलाइन स्टूडेंट हो या ऑफलाइन हो, किसी का कोई भी दिक्कत है, कोई भी दिक्कत है, बस उस दिक्कत को, उस कमजोरी को अपना हथियार बनाइए और आगे बढ़िए। चलिए थर्ड सेमेस्टर के कुछ और टॉपर का नाम देख लेते हैं। टॉप टेन में जो हमारे यहाँ जो पढ़ाई कर रहे थे ऑफलाइन या ऑनलाइन, उससे रिलेटेड जो भी स्टूडेंट थे टॉप टेन में, पहला है Suman Kumari GP Dehri on Sone branch topper 622 number, आपने देखा ही। फिर है कुमारी नम्मी कुमारी जीपी बरौनी से हैं, शैलेंद्र कुमार जीपी टेकारी से हैं, दिव्या प्रकाश जीपी सीतामढ़ी से हैं और कोमल कुमारी जीपी सीतामढ़ी से हैं, अनन्या जीपी अररिया से हैं और पूजा कुमारी जी डब्ल्यू पी मुजफ्फरपुर। और ये हैं आदित्य कुमार जीपी बांका से, बिंदा कुमार जीपी गया और किशोर कुमार जीपी अररिया और विशाल शर्मा जीपी गया से। It means आप देख रहे होंगे बिहार के ओवरऑल इतने सारे कॉलेजेस हैं, उन सभी कॉलेज से आपको स्टूडेंट यहाँ मिल जाएंगे और वो टॉपर स्टूडेंट निकल कर के आ रहे हैं। मेहनत है ना, वो कभी ना कभी आपको जरूर लाएगी, मेहनत तो करिए। देखिए टॉप ट्वेंटी टिपिशियन जो है इस बार के सिक्स सेमेस्टर थर्ड सेमेस्टर सारे मिला करके ये टॉप ट्वेंटी टिपिशियन है। स्पेशल फॉर Electronics, you नहीं कहा जाता स्पेशल फॉर Electronics इंजीनियरिंग। एक बहुत ही मशहूर है वाक्य, वो मैं दोहराना चाहूंगा कि Electronics engineering means the Polytechnic classes, the Polytechnic classes, और the Polytechnic classes means Electronics engineering. Special for Electronics engineering number one है बाबू, नंबर वन इलेक्ट्रॉनिक्स के क्षेत्र में नंबर वन संस्थान, पूरे बिहार में नंबर वन संस्थान। इसका यूट्यूब चैनल आप जहां पे देख रहे हैं, तो ये सारे चेहरे जो है ना वो ऐसे ही नहीं आपको देखने को मिल रहे हैं, इन्होंने मेहनत की है, पूरी पूरी मेहनत की है, पूरी लगन से की है। जितने लगन से हम लोगों ने इनको गाइडलाइन दिया वो सारा गाइडलाइन को पालन करके आज इस मुकाम तक पहुंचे हैं। अगर आपके अंदर भी जोश जुनून जज्बा है तो जुड़िए the Polytechnic Classes के साथ और अपने सपने को साकार कीजिए। चलिए आज इस टेस्ट का, कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स के टेस्ट का फर्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। और ये फर्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following is not a characteristics of sound wave. आप सभी अपने अपने निकाल लीजिएगा जो भी टेस्ट दिए थे और उससे रिलेटेड यहाँ पे हम लोग डॉट्स। तो देखिए साउंड है तो साउंड का जो हम लोग ग्राफ बनाते हैं एनालॉग के फॉर्म में, ये कुछ इस तरह से ग्राफ बनाते हैं, ऑडियो साउंड है मान लिया जाए तो इसका देखिए ये जो हमारा है ये जो दर्शाता है वो क्या हमारा एम्पलीट्यूड को दर्शाता है, और ये रिपीटेशन पर सेकंड में जो होता है उसको हम लोग फ्रीक्वेंसी कहते हैं। और एक साइकिल पूरा कर, करने में करते हैं तो ये जो गर्त बन रहा है, ये देखिए, ये जो हमारा डिस्टेंस है इसको हम लोग वेवलेंथ कहते हैं, मान ले तो लेमडा कहते हैं। तो इस साउंड से रिलेटेड ये तीन चीज आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं, एम्पलीट्यूड, वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी। ये तीनों एक दूसरे, वेवलेंथ फ्रीक्वेंसी एक दूसरे से मैटर करते हैं, बोले तो एक दूसरे पे डिपेंडेंट होते हैं, एक बदलेगा चेंज होगा, तो ये दोनों आपस में। और एम्पलीट्यूड भी है जो कि इसके कैरेक्टरिस्टिक से रिलेटेड है। और ये जो ब्राइटनेस आप देख रहे हैं, ब्राइटनेस जो देख रहे हैं, ये क्या है, ये ब्राइटनेस, ये ब्राइटनेस साउंड से रिलेशन नहीं रखता है। इट मींस इसमें से कह रहा है कि which of one of the following is not characteristics of sound wave. तो एम्पलीट्यूड है, वेवलेंथ है, फ्रीक्वेंसी है, बट ये ब्राइटनेस नहीं है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, D, option number D is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये रहा स्क्रीन पे। ये दूसरा क्वेश्चन है, which of the following is not a characteristics of a musical sound. Musical sound, musical sound आते के साथ आपको ये पता होना चाहिए, क्या पता होना चाहिए कि ये किस पे म्यूजिकल साउंड जो है हम लोग क्वालिटी को कहते हैं। तो देखिए कोई भी म्यूजिकल साउंड है तो उससे रिलेशन लाउडनेस का भी होता है और पिच का भी होता है, बट ये जो वेवलेंथ है वो म्यूजिकल साउंड से रिलेशन नहीं रखता, कोई मैटर नहीं करता सर। इन तीनों में परिवर्तन होगा, म्यूजिक में परिवर्तन होगा, म्यूजिकल साउंड में परिवर्तन होगा, बट वेवलेंथ यहाँ पे कोई रिलेशन नहीं रखता। तो वही कह रहा है which of the following is not a characteristics of musical sound. तो wavelength is a right answer. Quality क्या होता है, तो जो हम लोग म्यूजिक से रिलेशन वाला जो कैरेक्टरिस्टिक्स है साउंड का वो क्वालिटी है, जिसको हम लोग टिम्बर के नाम से भी जानते हैं। ध्यान रखिएगा, क्वालिटी चाहे टिम्बर। लाउडनेस क्या होता है आप लोग को पता है, एम्पलीट्यूड पे डिपेंड करता है, और पिच जो है फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करता है। ये सारा चीज डिटेल में आपको बताया गया है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और ये रहा हमारा अगला question, which of the following is not an example of noise. Noise का एग्जाम्पल इनमें से कोई नहीं है। तो पहला है sound from explosion. Explosion means क्या होता है दोस्त, तो विस्फोट होता है, विस्फोट बोले तो बम का फटना, बम का फटना, तो वो भी क्या होता है हमारा नॉइज है। साउंड फ्रॉम फैक्ट्री, फैक्ट्री बोले तो कल कारखाना का साउंड, कल कारखाना, कल कारखाना, कारखाना, तो इससे भी बहुत ज्यादा साउंड निकलता है, ये भी हमारा क्या है नॉइज है sir. Sound from vehicle, vehicles बोले तो बड़े बड़े जो गाड़ियां वगैरह ये सब, ट्रक वगैरह ये सब जो चलती हैं वो आ जाएगी व्हीकल्स में, ये भी हमारा क्या है नॉइज है। But D option sound from musical instrument, sir ये क्वेश्चन जो कभी नहीं भी पढ़ा होगा ना सर वो भी सही करेगा। क्या आपने सही किया, कमेंट कीजिए। तो फर्स्ट ये थर्ड नंबर क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा sound from musical instrument. Musical instrument से जो साउंड निकलता है वो क्या है, म्यूजिक है, और म्यूजिक सबको पसंद होते हैं, वो नॉइज के कैटेगरी में नहीं आता। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है musical instrument having musical instrument having same loudness same pitch can distinguish. अरे भाई ये तो एक सर डिफिनेशन है सर, डिफिनेशन। और ये किसका है डिफिनेशन? तो ये डिफिनेशन है सर क्वालिटी का, क्वालिटी जो जिसको हम लोग म्यूजिक से, म्यूजिक से रिलेटेड कैरेक्टरिस्टिक्स भी कहते हैं। तो amplitude of sound, quality of timbre, देखिए धरा गया ना सर, ये रहा sir, answer is the right, B is the right answer. और बाकी सब तो सर सिर्फ इधर उधर घुमा रहा है। एम्पलीट्यूड ऑफ साउंड, तो यहाँ तो एम्पलीट्यूड लाउडनेस पे डिपेंड कर ही रहा है, पिच मतलब कि फ्रीक्वेंसी पे, इंटेंसिटी का इसमें रोल नहीं है। हम लोग जानते हैं म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट म्यूजिक से रिलेटेड जो होता है वो कैरेक्टरिस्टिक्स किसका होता है, टिम्बर का होता है। तो timbre is the right answer. आगे की ओर बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन ये रहा, which of the which is type of application procedure in ultrasonography और इको, इकोकार्डियोग्राफी। ये क्या है? तो अल्ट्रासाउंड के एप्लीकेशंस है, अल्ट्रासाउंड एप्लीकेशंस के अंतर्गत मैंने आपको बताया है, ये सारी चीजें बताया है। इसके साथ साथ इसमें हम लोग यूज करते हैं सोनार में सर, सोनार में भी इसका इस्तेमाल करते हैं। सोनार का पूरा नाम क्या होता है? तो साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग, ये मैंने आप लोगों को बताया है सर। तो ये जो है अल्ट्रासाउंड, अल्ट्रासाउंड का एप्लीकेशन है बाबू, जो भी दिया हुआ है, अल्ट्रासोनोग्राफी और इकोकार्डियोग्राफी, इसको हम लोग हार्ट को मतलब कि जांचने के लिए इस्तेमाल करते हैं। अल्ट्रासोनोग्राफी पेट वगैरह के अंदर में जो भी है वो डॉक्टरी प्रोसेस में जिसको अल्ट्रासाउंड के नाम से फेमस है, इसको हम लोग यूज करते हैं। तो ये is the right answer. Infrasonic क्या होता है, रिवाइब्रेशन क्या होता है और इको क्या होता है। देखो इंफ्रासोनिक को हम लोग कहते हैं, अल्ट्रासाउंड क्या होता है सर, तो हमारा साउंड का रेंज होता है 20 से 20 किलो हर्ट्ज, ठीक है। अगर 20 से कम है, 20 हर्ट्ज से कम वाला जो होता है उसको हम लोग कहते हैं इंफ्रासोनिक। ध्यान रखिएगा इंफ्रासोनिक, आगे मिलेगा इस तरह का क्वेश्चन, फिर भी मैं यहाँ पे क्लियर कर दे रहा हूँ। और 20 किलो हर्ट्ज से ज्यादा वाला, 20 किलो हर्ट्ज से ज्यादा वाला को हम लोग क्या कहते हैं, अल्ट्रासोनिक। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है अल्ट्रासोनिक या अल्ट्रासाउंड भी आप कह सकते हैं, ठीक है। तो इसका इस्तेमाल हम लोग करते हैं। थर्ड में है रिवाइब्रेशन, जब एक साउंड कोई बंद कमरा है उसमें आप बोल रहे हो और वो बार बार टकरा करके टकरा करके आपको एक ही आवाज सुनाई दे रहा है, रिवाइब्रेशन। इको हो गया, कोई जगह पे आप बोले और वो टकरा करके वापस आया तो उसको इको कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये रहा स्क्रीन पे, कह रहा है कि the wave with the frequency above the audible range of the human being are called. अभी अभी मैंने बताया अल्ट्रासाउंड इसको कहते हैं। कह रहा है जो ह्यूमन है वो 20 से 20 किलो हर्ट्ज तक के फ्रीक्वेंसी तक के साउंड को सुनता है और इसी को हम लोग कहते हैं ऑडिएबल रेंज। ऑडिएबल रेंज इसी को कहते हैं। 20 किलो को 20,000 भी लिखता है तो ये आप ध्यान में रखिएगा, 20,000 लिखेगा तो के नहीं रहेगा बाबू, और इसी में लुढ़िया जाता है, इसी में कंफ्यूजन हो जाता है, तो इसको ध्यान में रखिएगा।
सुपरसोनिक क्या होता है, इंफ्रासोनिक, हाइपरसोनिक क्या होता है, ये सारी चीजें आप लोग जो चीज है वो आप लोग जान रहे हैं। सुपरसोनिक विमान होता है, बोले तो जब एयरक्राफ्ट लड़ाकू विमान होते हैं ना, वो चलते हैं तो बहुत ज्यादा साउंड होता है, तो उसको हम लोग सुपरसोनिक कहते हैं। मतलब अल्ट्रासाउंड से भी ज्यादा फ्रीक्वेंसी वाला जो हो जाएगा, समझ रहे हैं ना, बहुत ही ज्यादा उसको कहते हैं। अगला क्वेश्चन है decibel is a unit to measure. Decibel को हम लोग किसका, तो लाइट से रिलेशन तो है नहीं दोस्त, इसका होता है लाइट से रिलेशन इसका नहीं है। साउंड का इंटेंसिटी सही बात है सर, साउंड का इंटेंसिटी सही बात है सर, एकदम बी आंसर है। आपको हमने बताया था metering sound S M L, sound metering level के अंतर्गत कि साउंड इंटेंसिटी को हम लोग किसमें मेजर करते हैं, तो डेसिबल में मेजर करते हैं। सोलर रेडिएशन होगा नहीं, वेलोसिटी ऑफ साउंड होगा नहीं, वेलोसिटी आप लोग जानते हैं, रेडिएशन इज द मतलब कि जो हमारे लाइट हैं वो रेडिएट होते हैं, वो उससे रिलेशन नहीं है। साउंड की बात कर रहे हैं, साउंड की करेक्टरिस्टिक्स है, तो ये साउंड का हो जाता है। चलिए अगला है a normal human ear can hear sound of frequency. देखिए आ गया ना अभी रेंज जो आपको बता रहे हैं तो उससे रिलेटेड 20 से बीस हजार हर्ट्ज, देख रहे हैं बीस हजार, इसके जगह पे के भी लिख देता 20 किलो हर्ट्ज, तब भी यही सही होता। फर्स्ट ही ऑप्शन आपका सही है। बाकी ये क्या है 30 से 20 किलो हर्ट्ज, जब यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है ना बाबू तो समझिए कि यही वाला है, यही वाला है। जैसे यहाँ 20 हर्ट्ज से बीस हजार हर्ट्ज हो गया, यहाँ 30 किलो हर्ट्ज से 20 किलो हर्ट्ज ये कभी होगा नहीं सर, अटपटा है। 20 से 2 किलो हर्ट्ज कभी होगा नहीं और 20 से 20 हर्ट्ज होगा नहीं। It is a right answer. इसको और एक तरह से ऐसे लिखता है 20 से 20 किलो हर्ट्ज, ठीक है, इसको ध्यान में रखिएगा। ये सारी बातें सर आपने इतनी बार बताया, दोहराया, तिहराया, सारी चीजें याद हैं सर। चलिए ये क्वेश्चन थोड़ा सा आपको सकते में डाल सकता है। Which of the following sound have the highest pitch. Pitch की बात कर रहा है तो पिच किस पे डिपेंड करता है, फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करता है। तो यहाँ पे एम्पलीट्यूड का तो कोई रिलेशन ही नहीं है दोस्त, तो एम्पलीट्यूड को नजरअंदाज करते हैं, फ्रीक्वेंसी पे चलते हैं। तो देखिए यहाँ पे फ्रीक्वेंसी, इसका फ्रीक्वेंसी उतना ज्यादा नहीं है, इसका भी फ्रीक्वेंसी उतना ज्यादा नहीं है। फ्रीक्वेंसी क्या होता है, तो एक सेकेंड में कितना वेव रिपीटेशन कर रहा है। तो देखिए इसका तो भाई कहना ही नहीं, इसका वेवलेंथ ज्यादा है तो फ्रीक्वेंसी कम होगा। इसका भी वेवलेंथ देखिए धीरे धीरे बढ़ रहा है तो इसका भी कम हो जाएगा, इसका भी कम हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे ये देखिए ये सुटेबल भी है और इसमें सारा का वेवलेंथ सेम भी है, तो it means ये बार बार रिपीटेशन कर रहा है टाइम टू टाइम, तो इसका फ्रीक्वेंसी ज्यादा है। C is the right answer. और फ्रीक्वेंसी ज्यादा तो उसका पिच भी ज्यादा होगा, ठीक है। तो नाइन का सी राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे कह रहा है कि sound intensity greater than fill in the blanks is painful for human body. Human body नहीं लिखना चाहिए, ह्यूमन ईयर लिखना चाहिए। यहाँ पे रॉन्ग है बाबू, इसको काट करके ह्यूमन ईयर कर लीजिएगा, ठीक है, ह्यूमन ईयर कर लीजिएगा।
तो ह्यूमन ईयर के लिए कौन सा साउंड है जो कि इसमें से पेनफुल होगा? पेनफुल होगा। पेन मीन्स दर्द स्टार्ट हो जाए कान में। कभी कभी वो ऐसा सॉन्ग साउंड सुन लेते हैं तो कान क्या करने लगता है? दर्द करने लगता है। क्या करने लगता है बाबू? दर्द करने लगता है। तो देखिए यहाँ पे दो टर्म याद रखिएगा, 10 डेसिबल नोट कंसीडर, 60 डेसिबल नोट कंसीडर, 30 डेसिबल जो होता है, 30 डेसिबल, इससे अगर ज्यादा हो जाएगा बोले तो ग्रेटर, ग्रेटर हो जाएगा, तब उसको हम लोग क्या कह देते हैं बाबू? नॉइज कह देते हैं सर, नॉइज। अभी अभी हम लोगों ने देखा नॉइज का एक एग्जाम्पल, एक्सप्लोजन होना, फैक्ट्री वाला, फिर व्हीकल्स का साउंड, ये नॉइज में आते हैं। इसके साथ साथ ये ऑप्शन नंबर बी, ये क्या है? ये है जब 80 डेसिबल से ज्यादा होगा तो नॉइज हो जाएगा, उस समय तक आप सह सकते हो, बट अगर 130 डेसिबल से ज्यादा हो जाएगा बाबू तो आपको कान में दर्द होने लगेगा। जैसे इसको कैसे आप फील कर सकते हो, कभी डीजे में डांस किए हो और डांस करते करते एकदम डीजे के नजदीक चल जाओगे तो लगेगा कनवा से कुछ सुनाइए नहीं दे रहा और दर्द करे लगेगा। तो वही है, ये हो जाएगा 130 डेसिबल। तो यहाँ से दो टर्म याद रखना है, 180 डेसिबल से ग्रेटर होगा तो वो नॉइज की कैटेगरी में चला जाएगा, बट 130 डेसिबल से ज्यादा होगा तो वो ह्यूमन ईयर के लिए हार्मफुल हो जाएगा। हार्मफुल बोले तो पेनफुल, दर्द देने लगेगा। चलिए आगे के क्वेश्चन की ओर चलते हैं और अगला क्वेश्चन है on which principle is the working of crystal microphone. आई भाई क्रिस्टल माइक्रोफोन मतलब क्रिस्टल इस्तेमाल होगा और क्रिस्टल जो है वो फिजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पे वर्क करता है, फिजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पे वर्क करता है। ये चीजें बाबू जो पढ़े हैं अच्छे से वीडियो लेक्चर उन्होंने देखा होगा, उनको कोई दिक्कत नहीं हो रहा होगा और वो सही सही टिक भी किए हैं, रिजल्ट में भी पता ही चल जाएगा मैक्सिमम कितना गया। तो फिजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या होता है सर, जब किसी क्रिस्टल पे दबाव डाला जाता है तो इसमें क्या हो जाता है, इलेक्ट्रिसिटी डेवलप हो जाती है। इसी को हम लोग कहते हैं piezo electric effect, piezo electric effect. और ये किसके कारण से होता है, तो ये क्रिस्टल के कारण से होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, ग्यारह का सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन रहा ये आपके स्क्रीन पे। अगला क्वेश्चन है कि which type of microphone is used in sound level metering. Sound level metering क्या होता है, जिसके हेल्प से हम लोग साउंड के इंटेंसिटी को मेजर करते हैं और साउंड का इंटेंसिटी को हम लोग डेसिबल में मेजर करते हैं। यूनिट साउंड के इंटेंसिटी का डेसिबल होता है। अगर 80 डेसिबल का है तो इससे ग्रेटर है तो वो नॉइज में कंसीडर हो जाता है। और अभी अभी मैंने बताया 130 डेसिबल से ज्यादा जो साउंड रहता है वो पेनफुल होता है, पेनफुल होता है किसके लिए, तो ईयर के लिए, ह्यूमन ईयर के लिए होता है। तो देखिए इसमें क्या रहा है कि कौन सा माइक्रोफोन है जो साउंड लेवल मीटर में यूज होता है। देखिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक प्रिंसिपल पे जो वर्क करता है वो डायनेमिक होता है, डायनेमिक माइक्रोफोन, डायनेमिक माइक्रोफोन।
एक बार ध्यान से देख लेते हैं। कैपेसिटर पे जो होता है उसको हम लोग कैपेसिटिव माइक्रोफोन कहते हैं, कैपेसिटिव माइक्रोफोन कहते हैं। और क्रिस्टल वाले को हम लोग क्रिस्टल माइक्रोफोन के नाम से जानते हैं, क्रिस्टल माइक्रोफोन के नाम से जानते हैं। और कार्बन वाले को कार्बन माइक्रोफोन के नाम से जानते हैं। ये सारे प्रिंसिपल पे वर्क करते हैं। क्रिस्टल वाला जो है पीजो इलेक्ट्रिक प्रिंसिपल पे वर्क करता है, कैपेसिटर वाला कैपेसिटिव, और ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डायनेमिक माइक्रोफोन कहलाता है। कार्बन वाला कार्बन, कार्बन माइक्रोफोन कहलाता है। तो ये जो साउंड लेवल मीटरिंग है इसमें कौन माइक्रोफोन का इस्तेमाल करते हैं सर, ये तो बताइए। तो ये इसमें इस्तेमाल किया जाता है कैपेसिटिव माइक्रोफोन, जिसमें हम लोग क्या इस्तेमाल करते हैं, कैपेसिटर का इस्तेमाल करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, तो अगला क्वेश्चन आपके सामने है। अगला क्वेश्चन ये रहा, कह रहा है कि what is the define as the speaker which cover low audible frequency. हमने स्पीकर को ऑडियो फ्रीक्वेंसी के अनुसार पे तीन लेवल में डिवाइड किया था। तीन लेवल में, एक था हमारा लो फ्रीक्वेंसी के लिए, एक था मीडियम फ्रीक्वेंसी के लिए, और एक था हमारा हाई फ्रीक्वेंसी के लिए। तो देखिए बूफर जो था हमारा लो के लिए था, स्क्वीकर जो था हमारा मीडियम के लिए था, और ट्विटर जो था हमारा हाई के लिए था। तो यहाँ ऑल ऑफ द एबव तो कभी होगा नहीं बाबू, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ लो ऑडियो फ्रीक्वेंसी के लिए कर रहा है। तो इसका ऑप्शन नंबर ए, तेरह का ए इज ए राइट आंसर, तेरह का ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। आगे की ओर बढ़ते हैं सर, और अगला क्वेश्चन ये रहा आपके स्क्रीन पे। कह रहा है कि which of the, कह रहा है कि which of the following system have reverse working of frequencies. यहाँ पे भी थोड़ा सा रॉन्ग है, फ्रीक्वेंसी के जगह पे होगा, क्वेश्चन मिस्टेक है, और जो भी क्वेश्चन में मिस्टेक है वो उसका नंबर आपको मिल गया है। फ्रीक्वेंसी के जगह पे होगा यहाँ पे, शायद इस क्वेश्चन में, हाँ, flowing have a reverse working of microphone होगा शायद, माइक्रोफोन, माइक्रोफोन चौदह का, हाँ माइक्रोफोन है सर, माइक्रोफोन। यहाँ पे फ्रीक्वेंसी के जगह पे क्या होगा, माइक्रोफोन। सुधार लीजिएगा आप लोग, गलती से टाइपिंग मिस्टेक है, होता है, टाइपिंग दूसरे कोई करते हैं, इसमें मिस्टेक कर दी है। और इसका नंबर आप सभी को मिला है, सही मिला है। तो इसका क्या हो जाएगा, माइक्रोफोन। तो माइक्रोफोन के जस्ट अपोजिट काम करता है बाबू लाउड स्पीकर। अगर यहाँ पे स्पीकर होता सर तो उसका आंसर हो जाता माइक्रोफोन, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर सी है। क्वेश्चन के अनुसार यहाँ पे माइक्रोफोन के अनुसार option number C is the right answer हो जाएगा, ठीक है। माइक्रोफोन क्या करता है, तो माइक्रोफोन इलेक्ट्रिकल को इलेक्ट्रिकल को किसमें चेंज करता है? तो साउंड में, साउंड में सेंड करता है। नहीं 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 सर, गलती हो रहा है। लाउड स्पीकर जो है इलेक्ट्रिकल को साउंड में चेंज करता है और माइक्रोफोन जो है साउंड को इलेक्ट्रिकल में चेंज करता है। ठीक है, तो एक दूसरे के अपोजिट वर्क करते हैं, इसका ध्यान रखिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन ये आपके क्वेश्चन है, कह रहा है कि what is the expressed as the ratio of output sound power to the input audio loud speaker. देखिए इफिशियंसी की आप लोगों ने डिफिनेशन जाना होगा। इसमें क्या होता है, इफिशियंसी बराबर आउटपुट बटा इनपुट होता है। जिसकी भी बात करें आउटपुट बटा इनपुट, इतना ध्यान में रखिएगा इफिशियंसी की जहाँ तक बात करता है। तो वही कह रहा है कि what is the express to the ratio output sound power to the input sound power. तो ये किसको डिनोट कर रहा है, तो इफिशियंसी को डिनोट कर रहा है। तो पंद्रह नंबर का बाबू ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन रहा आपके सामने सोलह नंबर क्वेश्चन। कह रहा है कि on which principle is the moving coil loud speaker is based. तो मूविंग कॉइल लाउड स्पीकर किस पे बेस्ड है? देखिए यहाँ पे कंफ्यूजन भरा है, ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा सावधानी हटी दुर्घटना घटी। देखिए सारी चीजें एक जैसे हैं, पीजो इलेक्ट्रिक तो कभी होगा नहीं सर, क्योंकि मूविंग कॉइल कह रहा है, क्योंकि पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कहाँ होता है, क्रिस्टल में होता है। तब ये तीन में से कोई एक आंसर हो रहा है, इन तीनों में से कोई एक आंसर होगा। तो देखिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक ट्रांस ट्रांसजक्शन ट्रांसडक्टेंस ये होगा नहीं सर, ट्रांसडक्टेंस नहीं होगा। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन ये सही आंसर है सर, क्योंकि इसमें क्या होता है आपका मैग्नेट होता है, क्या होता है, मैग्नेट होता है, और कॉइल होता है जो कि मूव करता है। एक दूसरे में क्या होते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन होते हैं, और ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन प्रिंसिपल पे ही वर्क करता है। इलेक्ट्रोडायनेमिक इंडक्शन, यहाँ पे देखिए डायनेमिक लिखा हुआ है, ये भी गलत है, ये तीनों वर्ड गलत हैं, और ये हमारा इस ऑप्शन के अनुसार, इस क्वेश्चन के अनुसार ये तीनों गलत है। राइट आंसर क्या है, option number B right answer है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सत्रह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि magnetic tape recorder can be use to store. तो बताया था बाबू मैग्नेटिक टेप क्या है, एनालॉग साउंड को रिकॉर्ड करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। आप लोग झट से ए और बी दोनों पे लगाए होंगे, बट डिजिटल के लिए डीवीडी सीडी का इस्तेमाल किया जाता है और एनालॉग साउंड के लिए मैग्नेटिक टेप का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, आगे की ओर बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, ए टेप रिकॉर्डर हेड, ये क्या करता है सर? तो टेप रिकॉर्डर में मैग्नेटिक फॉर्म में जो होता है वो हमारा क्या होता है, साउंड रिकॉर्ड होता है। एक बात बता दूँ, ऑप्शन नंबर बी में यहाँ इलेक्ट्रिकल करंट के जगह पे क्या होगा, मैग्नेटिक करंट। क्या होगा, मैग्नेटिक, ये एरर है बाबू, मैग्नेटिक करंट, मैग्नेटिक करंट होगा। क्यों?
अच्छा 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 एक मिनट सर, ये सही ऑप्शन है, सही ऑप्शन है सर, यहाँ पे इलेक्ट्रिक करंट ही होगा, मैग्नेटिक फ़ील्ड की बात यहाँ पे दिया हुआ है। तो इसका ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो सही हो जाएगा। क्या करता है ये जो हेड होता है हमारा टेप रिकॉर्डर हेड जो होता है वो कन्वर्ट करता है जो भी ऑडियो फ्रीक्वेंसी माइक्रोफोन के द्वारा मिलता है उस करंट को फ्लैक्चुएटिंग मैग्नेटिक फ़ील्ड में कन्वर्ट करता है और वही मैग्नेटिक फ़ील्ड के फॉर्म में मैग्नेटिक टेप पे क्या होता है, स्टोर हो जाता है, मैग्नेटिक टेप पे स्टोर हो जाता है। तो इसका option number C is the right answer है। ठीक है, थोड़ा यहाँ पे मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आपका जो क्वेश्चन मिला था उसमें ये मैग्नेटिक फ़ील्ड के जगह पे इलेक्ट्रिक फ़ील्ड ही लिखा गया था, वही चीज मैंने यहाँ पे देखी और ध्यान में आ गया। तो इसमें भी गलती था क्वेश्चन में जब आपका टेस्ट हो रहा था, मैग्नेटिक फ़ील्ड की जगह यहाँ पे भी इलेक्ट्रिक फ़ील्ड लिखा हुआ था। तो इस क्वेश्चन का भी आंसर जिन्होंने सही दिया उनको भी और जिन्होंने गलत किया उनको भी नंबर दे दिया गया, क्योंकि ये क्वेश्चन गलत था तो इसका मार्क्स सभी को मिला है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं। कह रहा है electromagnetic interference to hi fi amplifier can be caused by. देखिए हाई फाई एम्पलीफायर का इस्तेमाल हम लोग ब्लूटूथ वगैरह ये सब जो वायरलेस वाला इस्तेमाल करते हैं वो उसमें इस्तेमाल किया जाता है। और इसको अगर आप किसी ब्रॉडकास्ट स्टेशन के नजदीक में लेके जाओगे तो दिक्कत आएगी बाबू। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरफेरेंस होता है, इट मीन्स अगर कोई बगल में कोई और चीज है जो कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन से रिलेटेड वर्क कर रही है और वहाँ पे आप अगर जाते हो तो वो दिखते आएँगे, कान में अजब तरह का हो जाएगा, साउंड गड़बड़ा जाएगा और कान में आपको पेनफुल देने लगेगा। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है, देखते हैं क्या है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि the audio amplifier used in hi fi equipment consist of. तो ऑडियो एम्पलीफायर जो इस्तेमाल किया जाता है हाई फाई में वो टू स्टेज का इस्तेमाल किया जाता है, टू स्टेज का। ये मैंने हाई फाई सिस्टम बताने के दौरान आपको दिखाया था क्योंकि उसमें दो एम्पलीफायर थे, दो माइक थे, तो वो जो है इसका टू स्टेज हम लोग इस्तेमाल करते हैं। अब बारी है रिजल्ट की, तो इस बार रिजल्ट में लड़के और लड़की दोनों ने परचम लहराया है। चलिए आइए देखते हैं। थर्ड टॉपर पंद्रह मार्क्स ला करके थर्ड टॉपर बने हैं रिशु कुमार जीपी खगड़िया से और सीमा कुमारी जीडब्ल्यूपी मुजफ्फरपुर से। आप दोनों को बधाई हो और आप दोनों ऐसे ही मेहनत करते रहिए। नेक्स्ट आने वाले टेस्ट में भी आप टॉपर बनिए। चलिए सेकंड टॉपर जो है सोलह मार्क्स ला करके आई हैं जीडब्ल्यूपी मुजफ्फरपुर से ज्योति राज, इनको भी बहुत बहुत बधाई। ये भी मैं चाहूँगा कि अगले टेस्ट में भी ये अच्छा प्रदर्शन करें और ये टॉपर में आए। चलिए नेक्स्ट जो हमारे फर्स्ट टॉपर हैं इनमें देखिए तीन तीन स्टूडेंट हैं जिनमें से दो लड़की हैं और ये निशा कुमारी और जानवी सिन्हा जीडब्ल्यूपी मुजफ्फरपुर, जीडब्ल्यूपी मुजफ्फरपुर और एक परवीन कुमार हैं जीपी सीतामढ़ी सीतामढ़ी सीतापुर लिखा हुआ मिस्टेक है, ये सीतामढ़ी होगा, ठीक है। तो ये निशा कुमारी और जानवी सिन्हा ये दोनों पिछले कई टेस्ट में भी टॉपर लिस्ट में आए हैं। प्रवीण कुमार से मैं यही आग्रह करूँगा आप लोग इसी तरह से मेहनत करते रहिए तीनों, और नेक्स्ट आने वाले में भी आप टॉपर लिस्ट में आए। तो चलिए आज इसी के साथ ये सेशन यहीं पे समाप्त होता है। जल्द मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट के साथ, तो बने रहिए the Polytechnic Classes के साथ।